हेलो एवरीवन, राधे राधे। कैसे हैं आप लोग? होप आप लोग अच्छे होंगे। गुड इवनिंग। अभी टाइम हो रहा है सिक्स थर्टी और मन कर रहा था कुछ खाने का, हालांकि मुझे नहीं खाना है, बाकी लोगों के लिए मैं सोच रही हूँ बना देती हूँ, एक या दो मैं खा लूँगी। तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ गर्मा गर्म क्रंची आलू के पकौड़े। बहुत लोग आलू के पकौड़े बनाते हैं, बेसन इंडिविजुअल घोलते हैं और आलू को अलग, मतलब बहुत तरीके से बनाई जाती है, लेकिन मेरा जो ये तरीका है आज का वो बिल्कुल डिफरेंट है और बहुत जल्दी बन जाने वाली है। तो आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। आलू को पतला पतले स्लाइस में कट करें, जैसे कि हम चिप्स बनाते हैं सेम वैसे ही कट करना है आपको। और मैं बहुत अच्छे से इसको वॉश कर ले रही हूँ क्योंकि आलू थोड़ा सा काला पड़ जाता है इसीलिए। और आलू में ही बेसन को मिलाएंगे और ज़्यादा बेसन नहीं मिलाना है, बिल्कुल हल्का हल्का बेसन रखना है, लाइट, क्योंकि मुझे वो ऐसा अच्छा नहीं लगता है। और यहाँ पे पूड़ी बनी थी क्योंकि अभी एक दो दिन पहले हमारे घर में पूजा हुआ था, बाबू का नामकरण, तो उसी में पूड़ी बनाया गया था, तो वही पूड़ी का जो तेल बचा हुआ था तो उसी में आज हम पकौड़े को तल लेंगे। तो इस, उसी ऑयल में मैं बना लूँगी, रिफाइन है एक्चुअली। और यहाँ पे मैं बेसन ऐड कर रही हूँ, लाइट की बहुत ज़्यादा पता नहीं क्यों कम बेसी कम बेसी हो जा रहा है। फटाफट से मैं इसमें बना लूँगी और इसमें हम बेसिक चीज़ें डालेंगे, जैसे कि मैं सबसे पहले इसमें ऐड कर रही हूँ नमक, और इसमें जाएगा हमारा हल्दी पाउडर, और इसमें थोड़ा सा मिर्च पाउडर डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ यहाँ पे। और मेन इंग्रेडिएंट्स जो इस पकौड़े का होने वाला है वो मैं भी बताने वाली हूँ। देखिए बिल्कुल नाम मात्र मैंने मिर्च पाउडर डाला है और बहुत टेस्टी बनता है। सो मेन इंग्रेडिएंट्स जो है फ्लेवर के लिए वो है लहसुन। जो लोग लहसुन खाते हैं वो बिन मतलब बिल्कुल भी स्किप ना करें, लहसुन फ्लेवर का पकौड़े बना के देखें, एकदम क्रंची और इतनी टेस्टी लगता है ना खाने में कि मैं आपको क्या ही बताऊं। बेशक मुझे नहीं खाना था, बट अगर बना ही रही हूँ और लोगों को खाने के लिए तो टेस्टी बनाना है। इसको हमें कूट लेना है। एक्चुअली मैं कूटने में नहीं कूट रही हूँ क्योंकि उसमें अभी मुझे अदरक कूटना है, चाय बनेगा इसलिए। सो लहसुन को हमें इस तरीके से बारीक अच्छे से कूट लेना है। और इसमें थोड़ा सा मैंने ऐड किया है अजवाइन। अजवाइन क्या होता है ना कि एक तो टेस्ट देता ही देता है, साथ में ही वो डाइजेस्ट बहुत अच्छा करता है खाने का। तो यहाँ पे अजवाइन को थोड़ा सा क्रश करते हुए मैं डाली हूँ। और इसी में मैं आ, आलू में ही सब कुछ मैंने ऐड किया, जैसे कि आपने देखा। बेसन भी बहुत ज़्यादा नहीं रखना है, बस उतना ही रखना है कि जितना इसमें आ, बस एक आलू के कोटिंग हो जाए, that's it, उससे ज़्यादा नहीं रखना है हमें। और इस तरीके से मिलाना है और बहुत अच्छा बनता है। काफ़ी टाइम बाद मैं किचन में आई हूँ तो मुझे भी बहुत अच्छा फील हो रहा है। अब मैं किचन में <laughs> आना स्टार्ट कर चुकी हूँ और अच्छा लगता है। बट ये है कि थोड़ा सा भी मुझे रेस्ट की ज़रूरत है। बट कई बार ऐसा होता है कि कोई ना हो तो आपको खुद ही करना होता है। अब जितना रेस्ट करना था उतना तो <laughs> मैंने कर लिया है। खैर अब देखते हैं क्या होता है। सो यहाँ पे मैं ऐसे आलू को अच्छे से मिला लेना है ताकि अच्छे से एक एक आलू में मिक्स हो जाए बेसन। तो यहाँ पे मैं मिला चुकी हूँ अच्छे से। अब एक एक करके मैं आलू को रखूँगी और इसको फ्राई करूँगी। एक चीज़ एक चीज़ है इस पकौड़े को बनने में थोड़ा सा वक्त लगता है। पहले हमें लो फ्लेम पे पकाना है, फिर हाई फ्लेम करके इसको क्रंच करना है। और कई बार होता है बहुत सारे लोग डबल फ्राई करते हैं, जैसे हाफ़ फ्राई कर दिया फिर डीप फ्राई किया, तो वैसे नहीं, मैं पहले इसको लो फ्लेम पे पकाती हूँ फिर हाई करती हूँ। इससे क्या होगा, एक साथ ही क्रंची पकौड़े बन के निकलते हैं। तो ये ट्रिक है, आप लोग अगर करेंगे इस तरीके से तो आप लोग को देखेंगे फ़र्क। शॉर्ट वीडियो मैंने डाल दिया है, शॉर्ट वीडियो में प्रॉपर रेसिपी नहीं होता है, वहाँ पे म्यूजिक के साथ मैं ऐड कर देती हूँ। सो यहाँ पे ये देख सकते हैं आप फटाफट से, बहुत ही यम्मी लगता है खाने में। आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। चाय के साथ बना रही हूँ मैं, इवनिंग का बहुत अच्छा स्नैक्स हो गया है ये हमारा। मैं चाय और एक पकौड़े लूँगी, नाम मात्र ज़्यादा नहीं खाऊंगी। मैंने बेल्ट लगाया हुआ है क्योंकि बेल्ट लगाने से बैक में बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, स्टमक सपोर्ट रहता है। और अभी प्लीज़ मेरे फेस पे कोई मत जाइएगा क्योंकि अभी कंडीशन ही कुछ ऐसा है, अभी बस <laughs> जैसे तैसे अपना काम हो जा रहा है। अब यहाँ पे देखिए ये हाई फ्लेम करके मैं इसको क्रंच कर रही हूँ। तो यहाँ पे हाई फ्लेम करने के बाद यहाँ पे बहुत अच्छा क्रंची बन गया है। अब इसको मैं निकाल लेती हूँ और बाकी जो भी है इसी तरीके से मैं फ्राई बाकी भी कर लूँगी। सिर्फ दो आलू का मैं बनाई हूँ क्योंकि ज़्यादा नहीं खा, मतलब एक दो तीन चार खा लें वही बहुत होता है ना। तो आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। ये देखिए कितना अच्छा बना है, सच में बहुत टेस्टी बना था। बाकी जितनी भी हैं उन सबको भी इसी तरीके से मैं फ्राई कर लूँगी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो व्लॉग में, तब तक के लिए bye, take care, thank you so much. अभी बहुत डिफ़िकल्ट होता है मेरे लिए वीडियो बनाना क्योंकि न्यू बॉर्न baby के साथ तो होता ही है, काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है, बट फिर भी कोशिश रहेगी कि मैं कंटिन्यू वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आती रहूँ। इसीलिए ब्लॉग अभी स्किप कर रही हूँ मैं, छोटे छोटे वीडियोस ब्लॉग आप लोगों के लिए लेके आऊँगी, आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। Bye bye, take care, thank you so much.